जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty एंड BankNifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से एक और ऐसा दिन गया जहां पे बाज़ार को एक रेंज में रखा गया। एक और ऐसा दिन जहां पे इंडिया विक्स जो है और छः से सात परसेंट गिर के आया है और यूएस और इंडिया का जो विक्स है उसमें जो इतना बड़ा डिफरेंस अभी तक चल रहा था वो डिफरेंस डेफिनेटली ख़त्म होता हुआ हम लोगों को दिखाई दे रहा है। बट ग्लोबल सिनेरियो क्या है, कल जेरोम पॉवेल साहब ने इतना क्या बोला कि भाई वो चीज़ हमारे मार्केट को तो पॉजिटिव लग रही है, बट इस वक्त ग्लोबल मार्केट्स का हाल बेहाल इस वक्त चल रहा है। सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और जैसा कि लास्ट दो वीडियो से आप लोग कमाल कर रहे हैं, इस वीडियो में भी अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा। मिलता हूं आप लोगों से इस वीडियो के एंड में, क्योंकि वहां पे एक स्पेशल अनाउंसमेंट आप लोगों के साथ करनी है। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ अगर हम यहाँ पे बात करते हैं ग्लोबल सिनेरियो की, ग्लोबल सिनेरियो की अगर हम बात करें तो ग्लोबल सिनेरियो इतना कुछ खास हमें दिखाई दे नहीं रहा है, क्योंकि अगर हम एशिया की बात करते हैं, जापान 500 पॉइंट नीचे, अगर हम हैंगसेंग के अलावा, मतलब जो हांगकांग का बाज़ार है इसके अलावा अगर हम बाकी सारे मार्केट्स को देखते हैं तो यहाँ पे हम लोग को वीकनेस दिखाई दे रही है। हम लोग यूरोप में चलते हैं, यूरोप लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास नीचे। हम लोग डाउ फ्यूचर्स पे चलते हैं, डेढ़ सौ पॉइंट नीचे और नैस्डैक सौ पॉइंट ऊपर। अब सारे ही ग्लोबल बाज़ारों में वीकनेस है, तो ऐसा क्या जेरोम पॉवेल साहब ने बोला कि हमारे बाज़ार फ्लैट बंद हुए हैं। ठीक है, अब भाई देखो, ये तो हमारे बाज़ार की स्ट्रेंथ दिखाता है कि हमारे बाज़ार कितने ज़्यादा ताकतवर हैं, कितना ज़्यादा जो एसआईपी का पैसा है वो आ रहा है हमारे बाज़ार के पास, और ऑपरेटर का क्या मन है कि बाज़ार को साइडवेज उसे रखना है। ठीक है, क्लियर कट बात है। आ, आज के दिन टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। 95,000 मेंबर्स जो है होने वाले हैं। आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट अपने को मिल रहा है। अब आप लोग इतना ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट कर रहे हैं और तो मैंने एक हीरो ज़ीरो ट्रेड एक और सेटअप जो है आपके साथ शेयर किया था आज। 23,200 का पुट ऑप्शन लगभग साढ़े आठ के आसपास मेरे को अच्छा लग रहा था, मैंने आपके साथ शेयर किया था कि भाई अच्छा लग रहा है। उसके बाद उस वो डबल हुआ वहाँ से, और स्पेशली ऐसे दिन जहाँ पे बाज़ार जो है सिर्फ फर्स्ट तीन चार कैंडल में ही मूव मिला, उसके बाद जिसने जो भी किया वो फंसा ही रहा पूरे दिन। तो it was a really nice बोलते हैं ना सेटअप जिसने हमें इस चीज़ को करने में हेल्प करी है। अब अगर हम बात करें जेरोम पॉवेल साहब की, उन्होंने एग्जैक्टली बोला क्या। देखो, हमने कल रात को स्ट्रीम करी थी, उसमें भी मैंने आपको समझाने की कोशिश करी थी और आज मैं दोबारा एक बार जिन लोगों ने कल की स्ट्रीम मिस कर दी है उन लोगों के लिए बता देता हूँ। जेरोम पॉवेल साहब ने यह बोला कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में तो आ रहा है, बट अभी इस तरीके से कंट्रोल में नहीं आ रहा कि हम लोग कॉन्फिडेंटली बोल सके कि हम लोग रेट कट करेंगे इस साल, ठीक है। दूसरी चीज़ उन्होंने ये बोली कि हम लोग पाँच जो है वो रेट कट्स तो करेंगे, ठीक है, अगले दो साल में, बट इस साल केवल एक ही रेट कट होगा। अब जो चार रेट कट्स होंगे वो अगले साल होंगे। मतलब जो रेट कट्स हैं उनका आ, आ, जो डिस्टेंस है उसको बढ़ा दिया गया, मतलब डिले करते जा रहे हैं ये लोग इस चीज़ को लेकर। अब ये डिले ऑनेस्टली अगर बाज़ार को रिएक्ट करना था तो नेगेटिवली रिएक्ट करना चाहिए था, बट उस तरीके से बाज़ार ने जेरोम पॉवेल साहब की बात को हवा में उड़ा दिया। बाज़ार ने ये देखा कि कल उनका इन्फ्लेशन डेटा आया, इन्फ्लेशन डेटा एक्सपेक्टेशन से थोड़ा हल्का है, एक्सपेक्टेशन से केवल पॉइंट एक हल्का इन्फ्लेशन का डेटा जो है वो जेरोम पॉवेल साहब की बात पे भारी पड़ गया और उस तरीके से कल उस दिन बाजार ने रिएक्ट किया है। अब आज जो है इनका पीपीआई डेटा है, प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स डेटा, तो उस हिसाब से हम लोग जो है अब आज ग्लोबली रिएक्ट करेंगे उस मुद्दे के ऊपर, ठीक है। बाद में मैंने आपको टेलीग्राम पे भी अपडेट कर दिया था कि यार देखो ट्वेंटी थ्री, थ्री फोर्टी और थ्री सिक्सटी के नीचे ही जो है वो ये नीचे जाएगा, वरना ये नहीं जाएगा, क्योंकि आपको क्लियर कट दिख रहा है थ्री फोर्टी और थ्री सिक्सटी पे क्रिटिकल सपोर्ट बना हुआ है। अब क्रिटिकल सपोर्ट क्यों है? अगर हम एक बार के लिए मैं इंडिकेटर्स सारे जो है वो रिमूव कर देता हूँ सेटअप अगर एक बार के लिए, ठीक है। अगर हम यहाँ पे देखें तो एक चीज़ हमें क्लियर यहाँ पे दिखाई दे रही है कि बाज़ार ने इस जोन में काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है, ठीक है। इस जोन में काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है जब बाज़ार जो है इस जोन को नहीं ब्रेकआउट कर पा रहा था। तो अब जब बाज़ार जो है इस जोन में आएगा तो डेफिनेटली यहाँ पे बाज़ार को सपोर्ट मिलेगा। तो यही चीज़ हमने डिस्कस करी थी। तो कल के लिए भी बाज़ार जो है वो तेईस चार सौ के आसपास बंद हुआ है। अगर बाज़ार twenty three thousand three hundred and forty fifty के नीचे जाता है तो डेफिनेटली हम लोगों को एक डाउन साइड का ट्रेंड जो है वो देखने को मिल सकता है। ऑन द अपसाइड में तेईस हज़ार पाँच सौ बीस से लेकर तेईस हज़ार चार सौ अस्सी एक ऊपर की साइड का ब्लॉक होगा, ऊपर की साइड का एक रेंज होगा जिसके ऊपर हम लोगों को नज़र रखनी है। हम BankNifty की अगर बात करते हैं, देखो कल भी मैंने ये चीज़ डिस्कस करी थी, आज मैं इस चीज़ को दोबारा दोहरा रहा हूँ क्योंकि कल हमने क्लियर कट बोला था कि BankNifty रेंज में फंसा हुआ है। BankNifty जब तक रेंज से बाहर नहीं निकलता, रेंज के हायर एंड पे आ जाता है आप सेल करो, रेंज के लोअर एंड पे आता है आप लोग बाय करने का देखो। जब तक ये रेंज नहीं टूटेगी पचास हज़ार तीन सौ on the upside, forty nine thousand six hundred on the down side, तब तक ये ट्रेंड नहीं मिलेगा। और यही चीज़ क्लियर हो चुकी है। पिछले चार से पाँच दिन BankNifty बिल्कुल साइडवेज है। कल देखते हैं क्या फ्राइडे को फ्राइडे फैक्टर काम करता है, एक ट्रेंडिंग डे हमें देखने को मिलता है या नहीं मिलता। But fifty thousand three hundred on the upside में और forty nine thousand six hundred on the down side में लेवल्स को हमें वॉच आउट करके चलना है। Nifty फाइनेंस की बात करते हैं। Nifty फाइनेंस की अगर मैं बात करूं तो एक इंपॉर्टेंट लेवल हमें क्लियर कट दिख रहा है Nifty फाइनेंस में, जिस लेवल को Nifty फाइनेंस नहीं निकाल पा रहा है पिछले तीन से चार दिनों से, वो लेवल है इसका 22,400 का। तो 22,400 से 22,425 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है Nifty फाइनेंस के लिए। अगर इस रेजिस्टेंस एरिया को Nifty फाइनेंस निकाल देता है तो हम लोगों को एक अच्छा अपसाइड का ट्रेंड जो है वो देखने को मिल सकता है। ऑन the down side में आपको एक क्लियर कट एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट जो है वो दिखाई दे रहा है। मेरे लिए जो क्रिटिकल एरिया होगा वो होगा ये वाला। अगर बाईस हज़ार एक सौ पचहत्तर, twenty two thousand one seventy five के नीचे जो है वो Nifty फाइनेंस आना स्टार्ट कर देता है तो आप सोचिएगा Nifty फाइनेंस में वीकनेस आ गई है और उसके बाद फर्दर डाउन साइड जो है वो हमें देखने को मिलेगी। एक चीज़ आपको कल ध्यान रखनी है, कल जो है बाज़ार लॉन्ग वीकेंड पे जा रहा है क्योंकि मंडे को जो है वो बाज़ार बंद रहेगा, तो सैटरडे, संडे और मंडे तीन दिन की छुट्टी रहेगी। उससे पहले बाज़ार जो है अपनी पोजीशन आउट करके चलेगा भाई, अपनी पोजीशन के यूएस कैसे मंडे को रिएक्ट कर सकता है उस चीज़ को देखकर। अब हम बात कर लेते हैं सेंसेक्स की। ठीक है, सेंसेक्स बहुत जो है वो क्रिटिकल लेवल है पे हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें सेंसेक्स की तो एक चीज़ हम लोग क्लियर कट देख पा रहे हैं कि Nifty की तरह सेंसेक्स भी एक रेंज में चल रहा है ऑन the upside में हायर लेवल्स पे। तो 77,000 जब तक सेंसेक्स नहीं निकालता है तब तक हम लोग एग्रेसिव बाय नहीं कर सकते, और ऑन the down side में जब तक सेंसेक्स जो है 76,000 को नहीं तोड़ता है तब तक हम एग्रेसिव सेल नहीं कर सकते। तो थोड़ा हम अगर सपोर्ट्स को थोड़ा ऊपर करते हैं तो अराउंड 76,200, 76,250 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है और 77,000 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है जिसके ऊपर हम लोग वॉच आउट करके चलना होगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो खत्म करने से पहले जो मैंने शुरू में बोला था एक स्पेशल अनाउंसमेंट है आप लोगों के लिए, वो अनाउंसमेंट ये है कि आप लोगों ने जो इनिशिएटिव हमने स्टार्ट किया था कि जो कमेंट सेक्शन है उसको एज अ ट्रेडिंग जर्नल हम लोग यूज़ करेंगे, उस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप लोगों का आया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप लोग अगर आज भी कोई ट्रेड अगर आपने किया हो, कोई सेटअप यूज़ करा हो, क्या उसका रिजल्ट रहा, क्या उसके प्रोज एंड कॉन्स रहे। एक छोटा सा पैराग्राफ, छोटी सी लाइन अगर आप लिख देंगे कमेंट सेक्शन में, वो आपके लिए आपके जो रेगुलर यूजेस हैं, मतलब आपकी जो रेगुलर ट्रेडिंग है उसमें आपने क्या बेहतरी करी है पिछले दो से तीन दिन में, उसके लिए अच्छा होगा। साथ ही में क्या पता आपके इस एक्सपीरियंस जो आप शेयर करोगे उससे किसी नए ट्रेडर का भला हो जाए, कोई नया बंदा अगर शेयर मार्केट से जुड़ रहा है उसका भला हो जाए, तो डेफिनेटली नीचे कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।